श्रीनगर में नाका पार्टी पर आतंकियों ने किया हमला एक जवान शहीद तीन आतंकी थे जम्मो कश्मीर में श्रीनगर के लावेपोरा इलाके में आतंकियों और सुरक्षबलों की भीच मुद्भेड शुरू हो गई और इस मुद्भेड में एक CRPF का जवान शहीद हो गया महीं तीन आतंकियों को सुरक्षा बलो ने मार गिरा है सैनसुत्रो के हम कीमाने तो श्रीनगर में नाका पार्टी चेकिंग अभियान चला रही थी और इसी दौरान एक कार में मौजूद तीन आतंकियों ने खुद को फस्ता हुआ देखकर सुरक्षा बलो पर फारिंग शुरू कर दे इस दौरान एक CRPF जवान शहीद हो गया है वहीं जवाबी कारवाई में तीन आतंकि मारे गए हैं मगर अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टी नहीं की गई है और दराज अलुछे 370 के 6 महीने पूरे होने की वजह से पूरे घाटी में बंद का मौखौल बना हुआ है और वहीं इसके चलते पूरे प्रदेश में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है गाटी में एक बग फिर से महौल को खराब करने की साज़िश के तहत सौरा इलाके में पोस्टर भी चस्पा किये गए है इसके तहत पांच परवरी को पूरी घाटी में दुकाने बंद रखने को भी कहा गया है पोस्टर में कहा गया है कि पाकस्तान समेथ कई मुलकों की ओर से पांच परवरी को कश्मीर के समर्थन में प्रदर्शन किया जाएगा चिताया गया कि यदि किसी ने दुकान खोली तो उसे नुक्सान भुगतना पर सकता है हाला कि पोलिस ने पोस्टर्स को अपने कबजे में ले लिया